नमश्कार स्वागत आपका हमारे चैनल में और आपके साफ में निलू धनगर और बड़ी खबर आ रही है कि मद्प्रिदेश के राजगर जिले के नर्सिंगर जनपत पंचायत से ग्राम पंचय छाडला में शम्शान के नाम पर कबार चदिग्रस्त चबूतरा और आदे अध और तूटे फुटे तीन शाइड बारिश की बोचारों के विए बीच कई घंटे लगे शव को जलाने में इधर संवर्थ हुव ग्राम जाडला निवासी पत्रकार देवी सिंग्राठोर के छोटे भाई हैमंत कुमार किता बद्रीलाल राठोर की गाउं के पास खेत पर पानी फिलाने जाते समय रास्ते में तार पैसी में करण लग जाने से मोखे पर ही मोध हो गई दी इधर परिजन द्वारा हैमंत राठोर के शव का पोस्ट माइटम नर्सिंगर स्टीविल अस्पताल में कराया गया इसकी लाश को गाउं में लाया गया यहां सुमवार को उ नी अधिक कीचड था कि लाश गिरते गिरते बची शमशान पहुंचे तो वहां ना चबूतर और ना टीन शैट जैसे तैसे उसकी चितल बनाई कंडेवाल लखडियां बारिश में गिले हो चुके थे लिहाजा काफी समय लाश जलने में लगे यहां बता दे कि यहां ककेले एक दिन की कहानी नहीं है हर उस दिन की परिशानी है जब कोई मरता है तो उसके मरने के दुख के साथ सबसे बड़ी चिंता उसकी लाश को जलाने की होती है गारण शमशान के नाम पर कबार है गाउं में शमशान घाट तक पक्की सड़त तो दूर की बाद है लेकिन आज तक मूरं में नहीं डाला गया जिसमें बारिश की दिनों में लोगों का अंतिन संसकार करने में बड़ी परिशानिया दिये लकड़ी का कंड़े गीले अक्थी के आगे पहले से लकड़ी का कंड़े गाउं से लेकर गए रास्ते में वारिश में भीग गए लाश को भी पन्नी में पेक कर दिया गया था जिसने वहाँ भीगे नहीं, लाश जलाने को हुए तो हल्की वारिश की वोशार शुरू हो गई, जिसने बड़ी मुश्किल में लाश को जलाये जा सका, बड़ावर से होगा प्रजपती की रिपोग। चैनि फुरूरूर्प फुलिस ने सवगा पोश्ट मार्टम नरस्वेकर सी बील मेता बैका रूस्पताल में कराया, और उसके बाद सवग हमें सुख दिया, हम घाओं आएं, उसके बाद हमने सवग का ढामिन और समात जड़नों के साथ समसान लहट लेके पहुंचे, तब बा लारी मात्रा में कीचर था और संसान हाट पर पूरा सेड नहीं होने के लिए ग्रावन ने कहा लेकिन सासन की विभी नियोजनाव से संसान नहीं बन सका था जिससे की मसकत में काफी मसकत के बाद आखिर में अंतिम संसकार की अगर संसान हाट तक ठीक से को रास्ता नहीं और रास्ते के बाद जाने तक की कोई भी व्यास्ता नहीं नहीं कोई सेड बने नहीं चबूत्रे बने है